हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम class six subject MathsChapter-9Exercise 9.1 के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पिछली वीडियो में हमने एक्सरसाइज 9.1 के क्वेश्चन 1 2 3 सॉल्व किए थे। इस वीडियो में हम क्वेश्चन 4 5 6 7 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 4 है, following pictograph shows the number of tractors in 5 villages. निम्नलिखित पिक्टोग्राफ 5 गांव में ट्रैक्टर की संख्या को शो करता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये पिक्टोग्राफ जो है 5 गांव के ट्रैक्टरों की संख्या को शो कर रहा है और इस पिक्टोग्राफ के आधार पर इन क्वेश्चनों के आंसर हमें देने हैं। तो देखिए, पहले हम जो है पिक्टोग्राफ को रीड करेंगे। अब देखिए, यहाँ पर 1 ट्रैक्टर की फोटोग्राफ जो है 1 ट्रैक्टर के बराबर है। तो यहाँ देखिए विलेज ए, विलेज ए में यहाँ पर जो ट्रैक्टर के जो फोटो दे रखे हैं वो 6 दे रखे हैं। तो यहाँ पर जो है ट्रैक्टर की संख्या जो हो जाएगी वो 6 हो जाएगी। विलेज बी में 5 ट्रैक्टर के फ़ोटो दे रखे हैं, तो यहाँ पर जो है विलेज बी के ट्रैक्टरों की संख्या जो हो जाएगी वो 5 हो जाएगी। विलेज सी में यहाँ पर ट्रैक्टरों के फ़ोटो जो हैं 8 दे रखे हैं, तो ट्रैक्टरों की संख्या जो है वो 8 हो जाएगी। विलेज डी में 3 ट्रैक्टर की फ़ोटो दे रखे हैं, तो यहाँ इसमें जो है ट्रैक्टर की संख्या 3 हो जाएगी। विलेज ई में, विलेज ई में ट्रैक्टर के फ़ोटो की संख्या जो है वो 6 दे रखी है, तो विलेज ई के ट्रैक्टर की संख्या वो फाइव सॉरी सिक्स हो जाएगी। देखिए स्टूडेंट्स, अब इसे जो है हम नोटबुक में राइट कर लेंगे ट्रैक्टरों की संख्या को। अब देखिए विलेज ए में कितने हैं, 6 हैं ट्रैक्टर, तो हम यहाँ 6 राइट कर लेंगे। और विलेज बी में 5 ट्रैक्टर हैं तो 5 राइट कर लेंगे। और विलेज सी में 8 ट्रैक्टर हैं तो इसमें हम 8 राइट कर लेंगे। ऐसे ही विलेज डी में ट्रैक्टर की संख्या 3 है तो यहाँ हम 3 राइट करेंगे। और विलेज ई में ट्रैक्टर की संख्या 6 है तो हम 6 राइट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन दे रखे हैं तो इन क्वेश्चनों के आंसर जो है हम पिक्टोग्राफ की सहायता से देंगे। पहला क्वेश्चन है, which village has the minimum number of tractors.
किस गांव में ट्रैक्टर की संख्या सबसे मिनिमम है? तो देखिए हम यहाँ पर जो हमने ट्रैक्टर की संख्या लिखी है उसमें देखेंगे सबसे कम ट्रैक्टर जो है यहाँ पर थ्री हैं। तो इसमें देखेंगे कि विलेज डी के जो है ट्रैक्टर की संख्या सबसे कम है। तो इसके फर्स्ट का आंसर हो जाएगा village D, village D. Okay students, question number इसी का सेकंड पार्ट है, which village has the maximum number of tractors. किस गांव में ट्रैक्टरों की संख्या अधिक है? तो देखिए हम यहाँ देखेंगे, यहाँ पर जो है कौन से ट्रैक्टरों की संख्या ज़्यादा है, ये देखिए एट, और एट किस गांव के ट्रैक्टर हैं? विलेज सी के। ठीक है, विलेज सी के ट्रैक्टर। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर एट संख्या सबसे ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो है विलेज सी के ट्रैक्टरों की संख्या सबसे ज़्यादा होगी। तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा विलेज सी। थर्ड पार्ट है, how many more tractors village C has as compared to village B. Village C में विलेज बी से कितने ट्रैक्टर अधिक हैं? ठीक है, तो विलेज सी में जो ट्रैक्टर की संख्या है वो है एट और विलेज बी में जो है ट्रैक्टर की संख्या फाइव है। तो देखिए एट सी विलेज सी के ट्रैक्टर की संख्या है और फाइव जो है विलेज बी के ट्रैक्टर की संख्या है। तो विलेज सी के जो है कितने ट्रैक्टर ज़्यादा है? थ्री ट्रैक्टर ज़्यादा है। ठीक है, तो यहाँ कितने ट्रैक्टरों की संख्या ज़्यादा आ जाएगी, यहाँ हम राइट कर देंगे more tractors of village C is equal to eight minus five बराबर थ्री। विलेज सी के के ज़्यादा ट्रैक्टरों की संख्या कितनी आ गई बी की अपेक्षा थ्री।
ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर फोर्थ पार्ट है, what is the total number of tractors in all the village, five village. पाँचों गाँव में, पाँचों गाँवों में कुल मिलाकर कितने ट्रैक्टर हैं। ठीक है, तो देखिए सभी विलेजेस के ट्रैक्टर की संख्या को हम जोड़ लेंगे, ऐड कर लेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि पाँचों गाँव में कितने ट्रैक्टर हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम टोटल कर लेंगे इसका, सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन और एट नाइनटीन, नाइनटीन और थ्री ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और six twenty eight, carry two, two का टू। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा answer total number of tractors in all the five villages is equal to twenty eight. Okay students, question four जो है हमारा कंप्लीट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, the number of girl students in each class of a co educational middle school is depicted by the pictograph. एक को एजुकेशनल मिडिल स्कूल की, की प्रत्येक कक्षा में लड़कियों की संख्या निम्नलिखित पिक्टोग्राफ के द्वारा शो की गई है और इस पिक्टोग्राफ की सहायता से जो है हमें नीचे दिए गए क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो है वन गर्ल की जो फोटो है वो फोर गर्ल्स के बराबर है। तो यहाँ पर देखो क्लास फर्स्ट में कितनी गर्ल्स दे रखी हैं, one two three four five six, six girls की फ़ोटो दे रखी है। तो एक गर्ल्स जो है फोर गर्ल्स के बराबर है, तो एट गर्ल्स जो हैं, सॉरी स्टूडेंट्स, सिक्स गर्ल्स जो हैं वो जो है कितने के बराबर होंगी, तो सिक्स की जो है फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के बराबर होंगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, ऐसे ही जो है क्लास सेकंड में One two three four, four तो कंप्लीट फ़ोटो है स्टूडेंट्स, लेकिन जो फिफ्थ फ़ोटो है वो हाफ फ़ोटो है। तो हाफ जो है फ़ोटो स्टूडेंट्स वो हाफ गर्ल्स के बराबर होगी, ठीक है। तो ये अगर वन फ़ोटो कंप्लीट फ़ोटो जो है फोर गर्ल्स के बराबर है तो हाफ फ़ोटो जो है टू गर्ल्स के बराबर होगी, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर एक गर्ल्स जो है, जो एक गर्ल्स जो है फोर गर्ल्स के बराबर है और हाफ तो हाफ गर्ल्स जो होगी वो टू गर्ल्स के बराबर होगी, ठीक है। अब देखिए क्लासेस यहाँ राइट करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे नंबर ऑफ गर्ल्स स्टूडेंट्स। अब देखिए क्लास फर्स्ट में कितनी गर्ल्स हैं, one two three four five six हैं। तो यहाँ पर वन गर्ल्स है फोर के बराबर, तो सिक्स गर्ल्स कितने के बराबर होंगी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर के बराबर होंगी। तो क्लास फर्स्ट में गर्ल्स की संख्या आ गई ट्वेंटी फोर। सेकंड क्लास में देखिए one two three four, four तो कंप्लीट है, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, और जो फिफ्थ फिगर है वो हाफ है, तो हाफ जो होगी वो टू के बराबर होगी, plus two is equal to हो गए एटीन। थर्ड क्लास में देखिए, थर्ड क्लास में one two three four five, five complete girls हैं, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी के बराबर होंगी, तो यहाँ हम ट्वेंटी राइट कर लेंगे। फोर्थ क्लास में, फोर्थ क्लास में देखिए students one two three, three girls हैं, ठीक है, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व हो जाएंगे, और जो फोर्थ गर्ल्स है वो हाफ है, तो हाफ जो है वो टू के बराबर होगी, तो प्लस टू कर देंगे, तो ट्वेल्व और टू हो गए हमारे फोर्टीन।
फिफ्थ क्लास में, फिफ्थ क्लास में देखिए टू कंप्लीट गर्ल्स हैं और थर्ड जो है वो हाफ है, तो टू फोर जा एट और प्लस टू बराबर हो जाएंगे हमारे टेन। सिक्स क्लास में अब देखिए स्टूडेंट, सिक्स क्लास में one two three four, four complete girls हैं, तो फोर फोर जा सिक्सटीन गर्ल्स आ जाएंगी इसमें। सेवेंथ क्लास में देखिए, सेवेंथ क्लास में देखिए one two three, three complete girls हैं, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व आ जाएंगी। और एट्थ क्लास में देखिए वन कंप्लीट है और सेकंड हाफ है, तो फोर प्लस टू बराबर सिक्स गर्ल्स आ जाएंगी इसमें। क्लास सिक्स में जो है लड़कियों की संख्या सिक्सटीन है और क्लास फिफ्थ में जो लड़कियों की संख्या है वो टेन है। तो देखिए क्वेश्चन कह रहा है क्या क्लास सिक्स में लड़कियों की संख्या क्लास फिफ्थ की लड़कियों की अपेक्षा कम है? तो यहाँ तो सिक्सटीन है, इधर टेन है, कम कहाँ है, ज़्यादा है स्टूडेंट्स, तो इसका आंसर हो जाएगा नो। क्लियर, इसका आंसर हो जाएगा नो। सी पार्ट है how many girls are there in class seventh. Class seventh में कितनी लड़कियां हैं? तो देखिए स्टूडेंट्स क्लास सेवेंथ में कितनी लड़कियां हैं, ट्वेल्व। तो यहाँ आंसर राइट करेंगे हम, number of girls in class seventh is equal to twelve. Okay students, question number six है the sale of electric bulbs on different days of a week is shown below. किसी सप्ताह के विभिन्न दिनों में बिजली के बल्बों की बिक्री नीचे दर्शाई गई है। तो देखिए यहाँ पर जो है एक बल्ब जो है टू बल्ब के बराबर है। तो देखिए मंडे को कितने बल्ब बेचे गए, one two three four five six है। यहाँ पर सिक्स बल्ब दे रखे हैं और ये कह रहा है क्वेश्चन में एक बल्ब दो के बराबर है, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व बल्ब जो है मंडे के दिन बेचे गए। तो स्टूडेंट्स इसे हम राइट करते चलेंगे। सिक्स क्वेश्चन है, यहाँ राइट करेंगे डेज, यहाँ राइट करेंगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक बल्ब। देखिए मंडे, अब देखिए मंडे में कितने बल्ब की फ़ोटो है, one two three four five six है बल्ब की फ़ोटो है। एक फ़ोटो जो है दो बल्ब के बराबर है, तो सिक्स बल्ब की कितने के बराबर हो जाएगी, सिक्स टू जा ट्वेल्व के बराबर हो जाएगी। ऐसे ही ट्यूसडे के बल्बों की संख्या को हम फाइंड करेंगे। ट्यूसडे, देखिए ट्यूसडे में है बल्ब की photo one two three four five six seven eight, eight bulb की फ़ोटो दे रखी है और एक बल्ब है टू के बराबर, तो एट की कितने के बराबर हो जाएगी, एट टू जा सिक्सटीन के बराबर जाएँगे। ऐसी वेडनेसडे के बल्बों की संख्या फाइंड करेंगे। वेडनेसडे के बल्ब देखिए one two three four, four two जा एट आ जाएंगे। थर्सडे, थर्सडे में है बल्बों की photo one two three four five दे रखी है, फाइव टू जा ten. Friday one two three four five six seven, seven दे रखे हैं बल्ब यहाँ पर, सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएंगे। सैटरडे, सैटरडे दे रखे हैं one two three four, four two जा eight. Sunday one two three four five six seven eight nine, nine two जा एटीन। अब देखिए इस पिक्टोग्राफ की सहायता से जो है हमें इसमें क्वेश्चन दे रखे हैं, उन क्वेश्चनों को हमें सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर ए पार्ट है, How many bulbs were sold on Friday? Friday को कितने बल्ब बेचे गए? तो देखिए फ्राइडे को फोर्टीन बल्ब बेचे गए। तो यहाँ आ जाएगा स्टूडेंट्स फोर्टीन बल्ब्स। क्वेश्चन सिक्स का बी पार्ट है, on which day were the maximum number of bulbs sold? किस दिन बेचे गए बल्बों की संख्या अधिकतम थी? तो देखिए यहाँ पर देखेंगे, यहाँ एटीन बल्ब्स आ रहे हैं स्टूडेंट्स। तो संडे के दिन जो है सबसे ज़्यादा बल्ब बेचे गए। तो इसका आंसर जाएगा स्टूडेंट्स संडे। संडे के दिन जो है सबसे ज़्यादा बल्ब बेचे गए। सी पार्ट है, on which of the days same number of bulbs were sold? किस दिन बेचे गए बल्बों की संख्या समान थी? तो देखिए हम बल्बों की संख्या हम देखेंगे, यहाँ पर भी एट है और यहाँ पर भी एट है, यानी वेडनेसडे और सैटरडे को एक समान बल्ब बेचे गए, यानी बल्बों की संख्या इस दिन समान थी। तो इसका आंसर हो जाएगा Wednesday and Saturday. D part है, on which of the days minimum numbers of bulbs were sold? किस दिन बेचे गए बल्बों की संख्या न्यूनतम थी, मिनिमम थी? तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर जो है वेडनेसडे और सैटरडे को सबसे कम बल्ब बेचे गए। तो इसका आंसर हो जाएगा Wednesday and Saturday. E part है, if one big carton can hold nine bulbs, how many carton were needed in the given weeks? यदि एक बड़े डिब्बे में नाइन बल्ब आ सकते हैं तो इस सप्ताह में कितने डिब्बों की आवश्यकता होगी? तो स्टूडेंट्स इसको हम कैसे फाइंड करेंगे, देखिए टोटल नंबर ऑफ बल्ब्स कितने हैं ये हम काउंट कर लेंगे।
टू और six eight, eight eight sixteen, sixteen और फोर ट्वेंटी, ट्वेंटी और एट ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और eight thirty six, carry three, three one four five six seven eight. Total बल्बों की संख्या आ गई हमारे एट्टी सिक्स है। अब देखिए वन कार्टन में आते हैं नाइन बल्ब्स, ठीक है, तो एट्टी सिक्स बल्ब कितने कार्टन में आएंगे, तो हम क्या करेंगे उसे नाइन से एट्टी सिक्स को डिवाइड कर देंगे, तब हमें पता चल जाएगा कि हमें जो है कितने कार्टन की आवश्यकता होगी। तो यहाँ लिखेंगे number of carton is equal to eighty six upon nine. Eighty six को नाइन से डिवाइड करेंगे, नाइन नाइन जा एट्टी वन, बचे हमारे फाइव, पॉइंट लगा के जीरो राइट कर लेंगे। नाइन की टेबल फिफ्टी में रीड करेंगे, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फिर अगेन फाइव बचे जीरो लगा लेंगे, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फिर ऐसे ही ये प्रोसीजर चलता रहेगा। तो यह है हमारा नाइन पॉइंट फाइव सिक्स है, ठीक है, फाइव फाइव आता रहेगा स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हम मान लेंगे नाइन पॉइंट फाइव सिक्स है। तो देखिए एक कार्टन में आएंगे नाल नाइन बल्ब्स, तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, नाइन कार्टन में eighty one, eighty one bulbs आ जाएंगे। अब बचेंगे हमारे स्टूडेंट्स, अ, फाइव बल्ब, और फाइव बल्ब जो है वो नेक्स्ट कार्टन में आएंगे, नेक्स्ट डिब्बे में आएंगे, तो ये हमारे कार्टन आ जाएंगे टेन। तो यहाँ पर हम राइट कर, कर देंगे अप्रॉक्सीमेटली। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर कार्टन की संख्या कितनी आ गई हमारी टेन। क्वेश्चन नंबर सेवन है, in a village six fruit merchants sold the following number of fruit baskets in a particular season. एक विशेष मौसम में एक गांव में सिक्स फल विक्रेताओं द्वारा बेची गई फलों की टोकरियों की संख्या निम्नलिखित पिक्टोग्राफ द्वारा प्रदर्शित की गई है। तो देखिए स्टूडेंट्स, एक फल की टोकरी जो है वो सौ फ्रूट्स बास्केट के बराबर है।
अब देखिए, जैसे हमने पहले संख्या लिखी थी वैसे ही हम इसमें भी राइट करेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ राइट करेंगे नंबर ऑफ फ्रूट मर्चेंट, इधर राइट करेंगे number of fruit baskets Rahim. अब देखिए रहीम के पास जो है कितने फलों की टोकरियां हैं। तो देखिए एक फल की टोकरी जो है, एक टोकरी जो है सौ फलों की टोकरियों के बराबर है। तो रहीम के सामने जो है देखिए one two three four, four जो है टोकरियों की पिक्चर बनी है, फोटो बनी है। तो ये हो जाएंगे हमारे फोर हंड्रेड, यानी एक टोकरी जो है हंड्रेड के बराबर है, फोर जो हो जाएंगी वो हंड्रेड, फोर हंड्रेड के बराबर हो जाएंगी। तो यहाँ हम फोर हंड्रेड राइट करेंगे। लखनपाल, लखनपाल के पास देखेंगे कितने फलों की टोकरियां हैं। तो देखिए one two three four five, five तो कंप्लीट फ्रूट की टोकरियां हैं और एक जो है हाफ है। तो देखिए फाइव के हिसाब से पहले राइट करेंगे, हंड्रेड फाइव जा फाइव हंड्रेड और प्लस एक हाफ है तो ये हंड्रेड का हाफ हो जाएगा फिफ्टी, तो ये हो जाएंगे फाइव हंड्रेड फिफ्टी। अनवर, अनवर के पास देखिए one two three four five six seven, seven जो है कंप्लीट फलों की टोकरियां हैं, तो ये हो जाएगी इनकी संख्या सेवन हंड्रेड। इसी टाइप से सभी की फाइंड करेंगे। मार्टिन, मार्टिन के पास देखेंगे one two three four five six seven eight nine, nine तो कंप्लीट है, नाइन की जो है हंड्रेड से मल्टीप्लाई नाइन हंड्रेड, और टेन जो टोकरी है वो हाफ है यानी कि फिफ्टी, तो ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड फिफ्टी। फिर उसके बाद है रंजीत सिंह, रंजीत सिंह के पास देखेंगे कितनी है फलों की टोकरियाँ। One two three four five six seven eight, eight की हंड्रेड से मल्टीप्लाई तो हो जाएगा एट हंड्रेड। जोसेफ, जोसेफ के पास देखेंगे कि कितनी फ्रूट की टोकरियाँ हैं। One two three four, four तो कंप्लीट है, तो फोर की हंड्रेड से मल्टीप्लाई तो four hundred plus one half है तो फिफ्टी, तो ये हो गया आपका फोर हंड्रेड फिफ्टी। अब देखिए इसमें नीचे दिए गए क्वेश्चन हैं, इन क्वेश्चनों के आंसर जो हैं हम पिक्टोग्राफ की सहायता से देंगे। ए पार्ट है, which merchant sold the maximum number of baskets. किस फल विक्रेता ने अधिकतम फलों की टोकरियाँ बेची? तो देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा फलों की टोकरियों की संख्या होगी तो उस फल विक्रेता ने जो है सबसे ज़्यादा फलों की टोकरियाँ बेची होंगी। तो यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर है स्टूडेंट्स नाइन हंड्रेड फिफ्टी। तो मार्टिन ने जो है सबसे ज़्यादा फलों की टोकरियाँ बेची हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा मार्टिन। बी पार्ट है, how many fruit basket were sold by Anwar. Anwar ने फलों की कितनी टोकरियाँ बेची? तो देखिए अनवर ने जो है सेवन हंड्रेड टोकरियाँ, फलों की टोकरियाँ बेची। तो यहाँ लिख देंगे बी का seven hundred fruit basket. C part है, the merchants who have sold six hundred और more number of baskets are planning to buy a godam for the next season, can you name them.
वे विक्रेता जिन्होंने 600 या उससे अधिक टोकरियाँ बेची, अगले मौसम में गोदाम खरीदने की योजना बना रहे हैं, क्या आप उनके नाम बता सकते हैं? तो देखिए स्टूडेंट्स, सिक्स हंड्रेड से अधिक कौन से फल विक्रेता ने टोकरियाँ बेची? तो देखिए सिक्स हंड्रेड तो देखो एक तो अनवर ने जो है सेवन हंड्रेड फल की टोकरियाँ बेची, दूसरी मार्टिन ने बेची, तीसरे जो है रंजीत सिंह ने बेची। तो इन तीनों के नाम जो है इस सी पार्ट में राइट कर देंगे। तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा। तो इसमें आएगा अनवर, दूसरा नेम आएगा हमारा मार्टिन और तीसरा नेम आएगा रंजीत सिंह। तो स्टूडेंट्स एक एक्सरसाइज के जो हैं सभी क्वेश्चन सॉल्व हो गए। Thanks, have a nice day. Video को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।